Good afternoon, students. Welcome to another session of our online classes. हम इंग्लिश ग्रामर कर रहे थे, ठीक है, और उसमें हमने टेंसेस स्टार्ट किए थे, ठीक है। टेंसेस में हमने जो प्रेजेंट है, प्रेजेंट जो है वो पूरा कर लिया। अब नेक्स्ट बारी है हमारे पास किसकी, सेकंड नंबर पे आता है हमारे पास पास्ट, ठीक है। पास्ट टेंस आता है, इसको उर्दू में हम कहते हैं माजी, ठीक है, माजी कहते हैं। और पास्ट वो टाइम है, वो टेंस है, यानी वो ज़माना है जो गुजर चुका है, ठीक है। इसके भी आगे चार पार्ट होंगे, जैसे कि उसमें थे प्रेजेंट में, जैसे Indefinite, कॉन्टिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, ठीक है। और उसी तरीके से हम करेंगे। अब हम सबसे पहले लेंगे कौन सा, प्रेजेंट, पास्ट Indefinite, ठीक है। इसको मैं रेज कर लेता हूँ, इसको मैं रेज कर लेता हूँ, सॉरी, ठीक है। तो हमारे पास आ गया पास्ट Indefinite, ठीक है। पास्ट Indefinite जो है वो प्रेजेंट Indefinite से थोड़ा सा डिफरेंट है। हमने प्रेजेंट Indefinite में क्या किया था, प्रेजेंट Indefinite में हमने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ली थी, लेकिन पास्ट Indefinite में हम लेंगे वर्ब की सेकंड फॉर्म, ठीक है, या वर्ब की सेकंड फॉर्म हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। सबसे कॉमन इसका सेंटेंस है, जैसे हमने वहाँ पे लिखा था प्रेजेंट, प्रेजेंट में क्या लिखा था, प्रेजेंट में हमने लिखा था he goes to school, ठीक है, वो स्कूल जाता है। यहाँ हम लिखेंगे प्रेजेंट पास्ट Indefinite में क्या, he went to school, यानी वो स्कूल गया, वो स्कूल गया, ठीक है। तो इस तरीके से हम बोलेंगे। तो यहाँ पे आपने देखा कि जो प्रेजेंट Indefinite में हम इसकी फर्स्ट फॉर्म लगाते थे किसकी, वर्ब की, ठीक है, वो यहाँ पे क्या होगी, यहाँ पे होगी वो सेकंड फॉर्म। ये कौन सी फॉर्म है, वर्ब की सेकंड फॉर्म, ठीक है। उसी तरीके से और कोई सेंटेंस कर लेंगे, जैसे she cooked food, उसने खाना पकाया, ठीक है। इसमें क्या है, इसमें काम जो है वो हो गया है, ठीक है। प्रेजेंट Indefinite में क्या था, काम होता है कि जैसे वो स्कूल जाता है, वो खाना पकाती है, वो फिल्म देखते हैं, वो घर जाते हैं। फिर उसके बाद प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में था कि वो स्कूल जा रहा है, वो खाना पका रही है, वो फिल्म देख रहे हैं। फिर प्रेजेंट परफेक्ट में था कि वो स्कूल जा चुका है, वो खाना पका चुकी है, वो फिल्म देख चुके हैं। उसी तरीके से प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में क्या था, वो स्कूल सुबह से जा रहा है, वो खाना दो घंटे से पका रही है, वो तीन घंटे से फिल्म देख रहे हैं। और अब पास्ट Indefinite में आ गया कि वो स्कूल जा चुका है, वो सॉरी वो सॉरी जा चुका नहीं, वो स्कूल गया, यानी ये हो गया, काम खत्म हो गया, कंप्लीट हो गया। फिर उसने खाना पकाया, काम कंप्लीट हो गया। उन्होंने फिल्म देखी, काम कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो फिल्म देखी, दे वॉच्ड मूवी या दे वॉच द मूवी, इसका ये भी लिख सकते हैं हम, दे वॉच्ड द मूवी, ठीक है, उन्होंने फिल्म देखी। इसको हम इरेज कर लेंगे अब। अच्छा, अब हमको सेंटेंस लेते हैं इसका, जैसे हम लेते हैं I wrote a letter, मैंने खत लिखा, I wrote a letter. यहाँ पे वर्ब की कौन सी फॉर्म स्टार्ट हुई, वर्ब की सेकंड, और ये आ गया आपका सब्जेक्ट और ये आ गया ऑब्जेक्ट। अब अगर हम इसका फार्मूला बनाना चाहेंगे तो क्या बनेगा, ठीक है, फार्मूला आ जाएगा subject plus second form of verb plus object, ठीक है। ये आ जाएगा हमारे पास किसके लिए, एफर्मेटिव के लिए, ठीक है। अब हम क्या करना चाहते हैं, इसका नेगेटिव बनाना चाहते हैं, इसी का, आई रोट अ लेटर का, ठीक है। आई रोट अ लेटर का नेगेटिव बनाएंगे, कैसे बनाएंगे, I did not write a letter, I did not write a letter, मैंने खत नहीं लिखा। ठीक है? I did not write a letter मैंने खत नहीं लिखा। अब इसका हम फॉर्मूला बनाना चाहेंगे नेगेटिव का तो क्या आ जाएगा? सब्जेक्ट आ जाएगा आई सब्जेक्ट है। Subject plus did plus not plus first form of verb plus object ठीक है? तो यहाँ एक नोट करने वाली, नोटिस करने वाली चीज़ है, वो ये है कि जब डिड का इस्तेमाल होगा सेंटेंस में, ठीक है? डिड का इस्तेमाल होगा, तब क्या होगा? तब second form of verb will change into first form of verb ठीक है? यानी अगर रोट थी तो क्या बन गया? राइट अगर स्लेप्ट था तो क्या बन गया? स्लीप। अगर रैन था तो क्या बन गया? रन। अगर टुक था तो बन गया टेक। ठीक है? तो ये आपने याद रखना है कि जब भी डिड का इस्तेमाल होगा पास्ट Indefinite के किसी सेंटेंस में, तब ये जो वर्ब की सेकंड फॉर्म थी यहाँ पे, ये ये किसमें चेंज हो जाएगी? ये चेंज हो जाएगी वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म में। ठीक है? तो नेगेटिव हमने कर लिया। अब यहाँ पे हमने ये देखा कि हमारे पास नेगेटिव बनाने के लिए और सवाल बनाने के लिए जो हेल्पिंग वर्ब जो हेल्पिंग वर्ब हमारे पास यहाँ पे है वो कौन सी है? वो है हमारे पास ये डिड ये है हमारे पास हेल्पिंग वर्ब ठीक है? डिड हमारे पास क्या आ गई? डिड ये है आपके पास हेल्पिंग वर्ब ठीक है? ये आपने बना लिया इसका नेगेटिव अब हम इसका क्या बनाएँगे? अब हम इसका बनाते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंस ठीक है? इंटेरोगेटिव सेंटेंस के लिए हमें क्या चाहिए? हेल्पिंग वर्ब चाहिए तो डिड हमारे पास है तो did I write a letter question mark question mark साथ में आएगा। क्वेश्चन मार्क के बिना सवाल नहीं बनेगा, ठीक है? Did I write a letter क्या मैंने खत लिखा? और नेगेटिव इंटेरोगेटिव जिसमें इनकार और सवाल दोनों उसमें क्या आएगा? Did I not write a letter question mark और डब्ल्यू एच में क्या आएगा? डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स में। हाउ ले लेते हैं। How did I write a letter question mark ठीक है? तो इस तरीके से तो आपको इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो ये याद रखनी है कि जब डिड का इस्तेमाल होगा, ये देखो ना, यहाँ पे यहाँ पे डिड का इस्तेमाल हुआ, फिर यहाँ पे हुआ, फिर यहाँ पे हुआ। तो यहाँ पे क्या हो गया? ये जो रोड था यहाँ पे, ये वाला, ये ये वाला, ये ये किसमें चेंज हो गया? राइट में राइट में और राइट में। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है कि पास्ट Indefinite में जब भी डिड का इस्तेमाल होगा किसी सेंटेंस में तो उसमें अगर second form of the verb लगी होगी पहले किसी सेंटेंस में तो वो वर्ब जो है वो चेंज हो जाएगी किसमें? वो वर्ब की सेकंड फॉर्म चेंज हो जाएगी वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म में। ठीक है? इसको मैं अरेंज कर लेता हूँ। हम एक और सेंटेंस कर लेते हैं जिससे हमारी थोड़ी सी इसकी जो है वो और हो जाए। अंडरस्टैंडिंग अच्छी। I hope आपको समझ आ रही होगी। बहुत कम बच्चे वीडियो देख रहे हैं आजकल। मैं चाहूँगा कि सभी देखें, क्योंकि हम सब बेसिक कर रहे हैं। बार बार आपको बेसिक जो है वो नहीं कराया जाएगा इसमें। ठीक है? अच्छा एक और सेंटेंस ले लेते हैं। हम लेते हैं अब ही, हम ले लेते हैं किसी का नाम ले लेते हैं, जैसे Imran. Sorry Imran took the vaccine. Imran took the vaccine. Imran ने वैक्सीन ली। आज आजकल वैसे भी जो है ये कोविड नाइन्टीन जो है वो चल रहा है तो थोड़ा सा उससे रिलेटेड एक सेंटेंस कि इमरान ने वैक्सीन ली, यानी इमरान ने वैक्सीन लगवा ली, ठीक है? ये आ गया हमारे पास। यहाँ पे टुक क्या है? टुक यहाँ पे वर्ब की सेकंड फॉर्म है। इमरान यहाँ पे क्या है? सब्जेक्ट है और वैक्सीन यहाँ पे क्या है? ऑब्जेक्ट है जिस पे काम आ रहा है, क्योंकि लगाया किसको जा रहा है? लगाया जा रहा है वैक्सीन को, ठीक है? अब इसका हम नेगेटिव बनाएँगे तो क्या बनेगा? इमरान, हमें पता है नॉट से बनता है नेगेटिव, इमरान और डिड हमारे पास हेल्पिंग वर्ब है तो बन जाएगा इमरान did not टुक या टेक, क्या आएगा? टेक आएगा। क्यों? क्योंकि हमने पीछे देखा है इसमें कि वर्ब की जो सेकंड फॉर्म है वो चेंज हो जाती है वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म में डिड जब इस्तेमाल होता है, ठीक है? तो Imran did not take the vaccine, फुल स्टॉप ये आ गया नेगेटिव ठीक है? पहला आ गया एफर्मेटिव ये आ गया नेगेटिव अच्छा। उसके बाद अब हमने लेना है, अब हमने सवाल करना है, यानी इंटेरोगेटिव ना। इंटेरोगेटिव क्या बनेगा? Did Imran take the vaccine question mark ठीक है, ये आ गया हमारे पास इंटेरोगेटिव अब अब आ गया हमारे पास नेगेटिव नेगेटिव इंटेरोगेटिव क्या बनेगा? Did Imran not take the vaccine question mark और फिर हमारे पास आ जाएगा डब्ल्यू एच ये दिख नहीं रहा, हम इसको रेडी ले लेते हैं। डब्ल्यू एच में क्या आएगा? Why did Imran take the vaccine question mark ठीक है, पहला आ गया Imran took the vaccine Imran ने वैक्सीन ली, यानी उसने वैक्सीन लगवा ली। फिर दूसरा है Imran did not take the vaccine Imran ने वैक्सीन नहीं लगवाई या नहीं ली। Did Imran take the vaccine क्या इमरान ने वैक्सीन ली? Did Imran not take the vaccine क्या इमरान ने वैक्सीन नहीं ली? और why did Imran take the vaccine Imran ने वैक्सीन क्यों ली? ठीक है तो इस तरीके से हमने ये करना है। अच्छा इसको मैं साफ कर लेता हूँ। I hope आपको ये समझ आ गया होगा।
तो ये आपका हो गया कौन सा? पास्ट Indefinite, ठीक है? तो पास्ट Indefinite का फॉर्मूला हम एक बार लिखेंगे दोबारा। Past indefinite, subject plus verb की सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, और ये हो गया एफर्मेटिव के लिए, और नेगेटिव के लिए क्या हो जाएगा? Subject plus did plus not plus verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ठीक है? तो ये आपका हो गया क्या? Past Indefinite. अच्छा, एक चीज़ जो है वो काफ़ी सारे बच्चे जो है वो मैं देख रहा हूँ कि वो गलत कर रहे हैं, ज़रा उस पर थोड़ा सा हम गौर कर लेते हैं। कुछ बच्चे ऐसे लिखते हैं जैसे उन्होंने लिखना हो तो जैसे लास्ट टेंस को लिखा have I played a match, ठीक है, ऐसे मान लो लिखते हैं प्रेजेंट परफेक्ट में किसी ने लिखा था, ठीक है, तो उसमें मैंने देखा कि आई बीच में छोटा लिखते हैं, ठीक है, तो आई बीच में छोटा नहीं होगा, ये आई है इसका मतलब होता है मैं या मैंने, ठीक है, तो ये जो मैं वाला आई होता है ये कभी भी स्मॉल नहीं होता, ये हमेशा आपका ऐसे आएगा have I played a match, ठीक है, क्वेश्चन मार्क। अच्छा, कुछ बच्चे क्या करते हैं कि जब हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल करते हैं तो उसके साथ वो उसको कैपिटल में स्टार्ट करते हैं। जैसे आई, अगर किसने लिखना है I have played a match, I have played a match, ठीक है, तो इसमें क्या करते हैं कि एच बड़ा लिख लेते हैं, ठीक है, या किसी ने लिखना हो <clears throat> he does not go to school, इसमें डी बड़ा कर देते हैं, या I do not write a letter, ठीक है, इसमें भी डी बड़ा कर देते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ जो है ये गलत है, ये चीज़ आपकी गलत है। आपने बीच में कैपिटल आई के अलावा कुछ भी नहीं लिखना कैपिटल, ठीक है। अगर ये हैव शुरू में इस्तेमाल हो रहा है तो फिर तो एच इसका बड़ा आएगा, डज अगर शुरू में इस्तेमाल हो रहा है तब डी बड़ा आएगा, डू अगर शुरू में इस्तेमाल हो रहा है तब डी बड़ा आएगा, लेकिन सेंटर में आएगा तो ये नहीं होगा। जैसे मान लो अगर डज ये कहीं हो रहा था तो ऐसा सवाल होता does he go to school question mark तो फिर डी इसका बड़ा है क्योंकि ये फ्रंट में कैपिटल तभी आएगा। लेकिन अगर ये बीच में ऐसे इस्तेमाल हो रहा है, फिर ये इसमें नहीं आ सकता, ठीक है? ये गलत है, इसको आपने स्मॉल डी करना है, इसको भी स्मॉल डी इसको स्मॉल डी और इसको स्मॉल एच करना है, ठीक है? <clears throat> इतना समझ में आ गया? अच्छा। अच्छा उसके बाद कुछ बच्चे क्या करते हैं कि जैसे क्लोथ लिखना हो आ, तो ऐसे लिख लेते हैं या क्लॉथ्स वाशेस लिखना हो तो वाश ऐसे कर लिख देते हैं या कुक लिखना हो तो ई एस कर देते हैं ठीक है? ये आपको अपनी तरफ़ से नहीं लिखना ये आपको चेक करना है ग्रामर में या अगर आपको नहीं पता अगर आपको पता है तो फिर तो ठीक है अगर नहीं पता तो आपको चेक करना है ग्रामर में या इंटरनेट पे। क्लोथ जो है वो उसकी स्पेलिंग होगी ये कपड़े। कुक्स के साथ जब आप एस या एस लगाओगे तो एस ऐसे लगेगा और वॉश के साथ जब एस लगाओगे तो ई एस के साथ लगेगा, ऐसे अकेले में नहीं लगेगा, ठीक है? तो ये आपको देखना है। तो I hope आपको समझ आ गया होगा, आपको इसका जो है होमवर्क क्या है, इसका आपको होमवर्क वही प्रैक्टिस करनी है, ठीक है? क्या करना है? प्रैक्टिस करना है सेंटेंसेस की और फिर ग्रुप में भेजना है और जहाँ कहीं प्रॉब्लम हो तो वो आपने मुझसे पूछनी है, ठीक है? तो आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।